Hello friends, doctor M Ram YouTube channel में आपका स्वागत है दोस्तों। और आप आज का टॉपिक है Sex Karne Ke Kitne Din Bad Pregnancy Test Karvana Chahie. तो दोस्तों चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों होता क्या है कि जब आप अनप्रोटेक्ट सेक्स करते हैं, यानी बिना कॉन्डम के जब आप सेक्स करते हैं, तो गर्भ धारण करने की जो प्रक्रिया है उसको स्टार्ट होने में छः से सात दिन का समय लग जाता है दोस्तों। और उसके बाद बच्चादानी में बच्चा बनने की प्रक्रिया स्टार्ट होती है। और उस दौरान होता क्या है, प्ले प्लेजेंटा के थ्रू एक स्ट्रक्चर डेवलप होता है और यानी होना स्टार्ट होता है। और उसके बाद बच्चा माँ के ब्लड से न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन लेता है और उसके बाद बच्चे का ग्रोथ स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाता है दोस्तों। उस समय प्लेसेंटा एक हार्मोन रिलीज़ करता है जिसको हम एच सी जी के नाम से जानते हैं, और इसका अमाउंट बहुत तेज़ी से रिलीज़ होता है, यानी होना स्टार्ट होता है। और प्रेगनेंसी इसी के थ्रू मेंटेन भी होती है। और उसके बाद जो एच सी जी है दोस्तों, यही यानी जब रिलीज़ अधिक मात्रा में होने लगता है तब हमें टेस्ट करवाना चाहिए, करना चाहिए। तो दोस्तों इस दौरान कम से कम इक्कीस दिन का समय लगता है। तो हमेशा आप याद रखिए कि कम से कम इक्कीस दिन है, तीन हफ्ते के बाद ही आपको टेस्ट करवाना चाहिए। अगर इसके बाद भी अगर टेस्ट नेगेटिव आ रहा है या पॉजिटिव नहीं आ रहा है तो आपको यानी चौथे हफ्ते उसके सात दिन बाद, यानी कम से कम यानी चार हफ्ते का समय के बाद उसके बाद आपको टेस्ट करवाना चाहिए। तो हमेशा आपको जो यानी जो टेस्ट है वो हमेशा आपको सही यानी आपको मिलेगा। तो दोस्तों इतना सा आपको ध्यान रखना है। और वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, और वीडियो को लाइक, शेयर और सब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।